नमस्कार, मैं Hemant Baghel आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपनी इस यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सल्तनत कालीन विद्वान एवं इतिहासकारों के विषय में। देखिए, सल्तनत काल उस समय जो भी इतिहासकार रहे हैं उनके बारे में थोड़ा सा हम लोग जानेंगे, उनके इतिहास लेखन की पद्धति के विषय में हम लोग जानेंगे। तो वीडियो जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप लोग आखिर तक जरूर देखिएगा। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। दिल्ली सल्तनत, जिसकी शुरुआत 1206 ईस्वी से होती है, जो कि 1526 ईस्वी जब तक कि भारत में मुगल सत्ता की स्थापना नहीं हुई तब तक चला था। तो इस काल में बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे इतिहासकार हुए जिन्होंने अपने अपने ढंग से उस समय जो भी परिस्थितियां थी उसको लिखा, मतलब कि अपना उस समय का इतिहास लिखा। तो इन इतिहासकारों का इतिहास लेखन की पद्धति क्या थी, किस टाइप से वो लोग लिखा करते थे, उनकी सोच क्या थी, तो इन सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तो एक एक करके हम लोग देखते जाते हैं एक एक इतिहासकार को। तो सबसे पहला नाम है ख्वाजा सद्र हसन निजामी, जिसको खाली हसन निजामी के नाम से भी जाना जाता है। तो ख्वाजा सद्र हसन निजामी ये जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का समकालीन था। कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि दिल्ली सल्तनत का संस्थापक शासक था। तो ख्वाजा सद्र हसन निजामी, बात करें इसकी रचना की, तो इसकी जो रचना है ताजुल मासिर, बहुत बार पूछी गई है, ध्यान रखेंगे। ताजुल मासिर किसकी रचना है या हसन निजामी की रचना कौन सी है, ऐसे अक्सर पूछा जाता है, तो इस चीज़ को आप लोग विशेष ध्यान रखेंगे। तो ये जो है हसन निजामी दिल्ली सल्तनत का पहला सरकारी इतिहासकार था। सरकारी इतिहासकार मतलब जो उस समय का शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके द्वारा इसको अपना जो इतिहास है उसको लिखने का आदेश दिया गया था। सरकारी इतिहासकार कौन होता है, तो वो जो है शासक के सानिध्य या शासक के आश्रय में रह करके उसके विषय में लिखेगा। तो ऐसे जो इतिहासकार होते हैं सरकारी इतिहासकार, उनमें सबसे बड़ी कमी ये होती है कि वो जो है चाटुकारिता भरी बातें ज़्यादा करते हैं। देखिए, वो अपने शासक के खिलाफ, मतलब कि जिनसे उनको सब कुछ मिल रहा है, जिसने उसको शरण दिया है, उसके खिलाफ वो बुरी चीज़ें तो नहीं लिखेगा, मतलब उसने जो गलत काम किए हैं उसको भी थोड़ा अच्छे ढंग से वो लिखेगा, मतलब गलत चीज़ों को वो छुपा सकता है, खाली अच्छी अच्छी चीज़ों को वो लिख सकता है। तो सरकारी इतिहासकारों में एक ये चीज़ देखने को मिलती है। इसमें जो है बहुत सारी अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन करने का भी डर बना रहता है, मतलब कि अपना जो शासक है, जो उसका अन्नदाता है, उसके बारे में वो बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखेगा या फिर बढ़ा चढ़ा करके लिखेगा कि मेरा जो शासक है ये है वो है, अच्छा अच्छा काम करता है, उसमें किसी प्रकार की कोई बुराई नहीं है। तो सरकारी इतिहासकारों की ये जो है बहुत बड़ी कमी देखने को मिलती है। फिर भी इनके द्वारा जो कुछ भी लिखा जाता है वो उस समय के इतिहास को जानने के लिए बहुत मतलब बड़ा साधन माना जाता है। तो इनकी विशेषता क्या थी वो हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए, जो ख्वाजा सद्र हसन निजामी था, ये जो है इतिहास का धार्मिक दृष्टिकोण से व्याख्या करते हैं, इतिहास की धार्मिक दृष्टिकोण से व्याख्या करते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो है इतिहास को धर्म के साथ मानते हैं, मतलब धर्म और इतिहास एक ही समान है, ऐसा इनका कहना है। इनके अनुसार मतलब हसन निजामी के अनुसार मुसलमान शासक का कर्तव्य है कि वह गैर मुसलमानों के विरुद्ध जिहाद करे। जिहाद क्या होता है? धर्म युद्ध, मतलब कि अपने धर्म का प्रचार करो, जो गैर मुसलमान है उनको जो है किसी तरह से मुस्लिम बनाओ, मुसलमान धर्म इस, इस्लाम उनसे कबूल करवाओ। तो ये जो है जिहाद होता है, धर्म युद्ध होता है। तो ख्वाजा सदर हसन निजामी का ऐसा कहना है कि जो मुसलमान शासक है उसका परम कर्तव्य होना चाहिए कि वह गैर मुसलमानों के विरुद्ध धर्म युद्ध करे। तो ये जो है इतिहास का धार्मिक दृष्टिकोण से व्याख्या करते हैं, मतलब इतिहास को जो है धर्म से जोड़ करके देखते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ होती है, मतलब इतिहास को धर्म से जोड़कर देखना, तो इसका सीधा सीधा संबंध ये होता है कि जो भी घटना घटित हो रही है वो ईश्वर द्वारा हो रहा है, इस टाइप का मानना होता है। तो ध्यान रखेंगे ख्वाजा सदर हसन निजामी दिल्ली सल्तनत का पहला सरकारी इतिहासकार था, धार्मिक दृष्टिकोण से इसने व्याख्या की है। दूसरा आप लोगों को याद रखना है, केवल नाम याद रखना है, ख्वाजा अबू नस्र और नूरुद्दीन मुहम्मद, ये दोनों जो हैं शमसुद्दीन इल्तुतमिश जो कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आया उसके समकालीन थे। इनमें से जो नूरुद्दीन मुहम्मद था उसकी रचना है लुबाब उल अलबाब। तो बस इनके बारे में इतना ही ध्यान रखना है और कोई विशेष चीज़ें नहीं जाननी है। इसके बाद देखते हैं हम लोग मिनहाज उस सिराज, मिनहाज उस सिराज अथवा मिनहाजुद्दीन सिराज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी पूछा जाता है। इसकी जो रचना है वो है तबकात ए नासिरी। तबकात ए नासिरी ये भी कई बार पूछी गई है, तबकात ए नासिरी किसकी रचना है? तो मिनहाजुद्दीन सिराज अथवा मिनहाज उस सिराज। तो ये किसके समकालीन थे? तो नासिरुद्दीन महमूद के समकालीन थे। यहाँ मैंने लिखा है नासिरुद्दीन महमूद को समर्पित। नासिरुद्दीन महमूद जो कि गुलाम वंश के शासक थे, जिनका शासनकाल बारह सौ छियालीस से लेकर के बारह सौ छियासठ ईस्वी तक था। इसके समय में बलबन सब कुछ हुआ करता था। तो इसी नासिरुद्दीन महमूद के समय मिनहाजुद्दीन सिराज ने तबकात ए नासिरी इसकी रचना की थी और ये जो ग्रंथ है नासिरुद्दीन महमूद को समर्पित है, ये भी पूछा जाता है। तो ये जो ग्रंथ है तबकात नासिरी, इसको लिखने का उद्देश्य क्या था? तो इसके बारे में ध्यान रखेंगे कि जो मिनहाजुद्दीन सिराज है वो संपूर्ण इस्लामिक विश्व का वृहद इतिहास लिखना चाहता था। संपूर्ण इस्लामिक विश्व मतलब कि पृथ्वी पर जहाँ जहाँ भी इस्लाम प्रचारित है, इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग हैं, वो सब का वो जो है एक वृहद इतिहास लिखना चाहता था। और इस ग्रंथ में आदम से लेकर के बारह सौ उनसठ ईस्वी तक का इतिहास लिखा गया है। आदम ये क्या होता है? तो देखिए जो इस्लाम है ना, मुसलमानों में जो आदम है उसको पहला मनुष्य माना जाता है, मतलब धरती में आदम जो है पहला मनुष्य था। तो मिनहाजुद्दीन सिराज ने उस पहले मनुष्य से लेकर के बारह सौ उनसठ, बारह सौ उनसठ ईस्वी तक का इतिहास अपने इस ग्रंथ में लिखा हुआ है। तो ध्यान रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस ग्रंथ में तेईस तबके हैं। तबके का क्या मतलब होता है? अध्याय, मतलब ये जो है तेईस भागों में बटा हुआ है ये वाला ग्रंथ। तो मिनहाज मिनहाजुद्दीन सिराज, नासिरुद्दीन महमूद को ये समर्पित है। आगे देखते हैं इसी ग्रंथ के बारे में, इसी लेखक के बारे में। तो देखिए, जो मिनहाजुद्दीन सिराज है ना, इसने इतिहास की आध्यात्मिक व्याख्या की है। बिल्कुल जो हसन निजामी था कुतुबुद्दीन ऐबक के समकालीन, उसी के टाइप इसने भी जो है इतिहास की आध्यात्मिक व्याख्या की है, जिसका तात्पर्य इतिहास ईश्वर की अभिव्यक्ति है। मतलब कि इतिहास में जो भी घटनाएं घटित हो रही है, मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि उसके समय में भी जो भी घटनाएं घटित हो रही थी वो ईश्वर की अभिव्यक्ति है, ईश्वर वैसा चाहता है, इस कारण से वैसा हो रहा है, ये कहना होता है, ये इसका मतलब है, मतलब इतिहास की आध्यात्मिक व्याख्या में। अर्थात ऐतिहासिक घटनाएं ईश्वर द्वारा प्रेरित होती है, अतः इसका इतिहास प्रगतिशील एवं मानवीय नहीं माना जा सकता। मतलब कि एक व्यक्ति बोल रहा है कि जो भी घटनाएं घटित हो रही है, मतलब कि भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई, रजिया सुल्तान कुछ समय के लिए शासिका बनी थी, तो ये सब जो घटनाएं हैं ये ईश्वर द्वारा प्रेरित है, ईश्वर की इच्छा पर ये सब हो रहा है। तो ऐसा इतिहास कोई लिख रहा है तो उसको जो है प्रगतिशील और मानवीय नहीं माना जा सकता। इसके अनुसार, मतलब कि मिनहाजुद्दीन के अनुसार इतिहास का तात्पर्य घटनाओं को यथावत प्रस्तुत कर देना है। मतलब इसके अनुसार क्या है कि जो भी घटनाएं घटित हो रही है उसको जस का तस लिख दो, उसके पीछे क्या कारण है, क्यों वो घटना घटित हुई और उसका क्या परिणाम निकला, ये सबसे कोई मतलब नहीं, सीधा सीधा लिख दो इसके हिसाब से। तो जो मिन्हाज है अपनी रचना में कार्य कारण संबंध की खोज करने का प्रयास नहीं करता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, कार्य कारण संबंध। देखिए ये पूरा कार्य कारण संबंध, ये क्या होता है कार्य कारण संबंध? देखिए कोई भी घटना घटित हो रहा है तो वो घटना घटित हुआ, ठीक है, उसको आपने जस का तस लिख दिया, जैसा घटना घटित हुआ था, ठीक है यहाँ तक, लेकिन वो घटना क्यों हुआ, उसके पीछे कारण क्या थे, उसका परिणाम क्या निकला, वो अगर उसके जग जो उसके कारण थे अगर वो नहीं होता तो क्या होता, इस टाइप की चीज़ों की अगर आप खोज नहीं करते, उसकी विवेचना नहीं करते, तो उसको लिखने का कोई मतलब नहीं है। इतिहास क्यों पढ़ा जाता है, इतिहास क्यों लिखा जाता है? ताकि हमारा भविष्य जो है सुधर सके। तो कोई घटना क्यों हुई है, ये कारण जानना बहुत आवश्यक है। तो जो मिनहाजुद्दीन सिराज है वो कार्य कारण संबंध की खोज करने का प्रयास नहीं करता है। कोई भी घटना हुई उसको जस का तस उसने लिख दिया, क्यों? क्योंकि ईश्वर ने ऐसा कहा है, ईश्वर की इच्छा पर यह हो रहा है, इसलिए ये जस का तस लिखा जाएगा, इस टाइप का इनका मानना था। फिर भी इनके द्वारा जो ग्रंथ लिखा गया था उससे उस समय के विषय में बहुत कुछ जानने को मिलता है, इस चीज़ को हम लोग नकार नहीं सकते। इसके बाद हम लोग बात करते हैं अमीर खुसरो। ये जो है उस समय का बहुत बड़ा साहित्यकार था, इसने जो है बहुत सारी साहित्यिक रचनाएं रची थी, इसके अलावा इतिहास संबंधी रचनाएं भी इसने लिखी है। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो किसका समकालीन था? तो देखिए ये जो है बहुत सारे शासकों के समय में था, बलबन के समय में भी था, कैकुबाद के समय भी था, जलालुद्दीन खिलजी के समय भी था, अलाउद्दीन खिलजी के समय भी था, उसके उत्तराधिकारियों के समय भी था, गयासुद्दीन तुगलक के समय भी था। तो इसने जो है बहुत सारे शासकों का शासनकाल देखा और तीन राजवंशों का शासनकाल देखा, जैसे कि गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश। तो इसने जो है बहुत कुछ लिखा है। तो एक एक करके इसकी रचनाओं के बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो इसकी रचनाओं को आप लोगों को याद भी रखना है। तो पहला है किरान उस सादेन। किरान उस सादेन, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? दो नक्षत्रों का मिलन। ये जो ग्रंथ है किरान उस सादेन, ये गुलाम वंश के शासक कैकुबाद के कहने पर लिखा गया था अमीर खुसरो के द्वारा। तो इसमें विषय क्या है? तो इसमें जो है जो कैकुबाद का जो पिता है बुगरा खां एवं कैकुबाद, दोनों के मिलन का मार्मिक वर्णन किया गया है और साथ ही साथ उस समय की जो स्थिति थी उसके बारे में भी इसमें जिक्र किया गया है। ये जो ग्रंथ है पद्य शैली में लिखा गया है, तो ध्यान रखेंगे ये किरान उस सादेन अमीर खुसरो द्वारा। इसकी अगली रचना है, अगली इतिहास की पुस्तक है मिफ्ताह उल फुतुह। मिफ्ताह उल फुतुह, इसका शाब्दिक अर्थ है विजयों की कुंजी। विजयों की कुंजी, कुंजी मतलब क्या है? चाबी, विजयों की चाबी। तो इसका जो रचना हुआ था वो हुआ था बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, मतलब इस समय जो है गुलाम वंश का अंत हो चुका था और दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत जो है खिलजी शासक शासन करने लगे थे। तो जाहिर सी बात है इसमें जो है खिलजी वंश के शासकों के विषय में जानकारी मिलती होगी, मतलब कि जो प्रारंभ के जो खिलजी शासक थे जलालुद्दीन खिलजी। तो ये जो ग्रंथ है ऐतिहासिक दृष्टिकोण से इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस ग्रंथ में खिलजी क्रांति का आंखों देखा वर्णन किया है, मतलब कि जलालुद्दीन खिलजी द्वारा किस प्रकार से जो गुलाम वंश के शासक है उसके खिलाफ विद्रोह किया गया होगा और जो अंतिम शासक था शमसुद्दीन की उम्र से उसको किस प्रकार से हटाया गया और किस प्रकार से खिलजी सत्ता की स्थापना होती है। तो ये सारा कुछ जो है इसमें मिला है, आ, मतलब इसमें देखने को मिलता है। तो ये विजयों की कुंजी मिफ्ताह उल फुतुह, तो ध्यान रखिएगा इस चीज को भी। अगली रचना है अमीर खुसरो की खजाइन उल फुतुह। खजाइन उल फुतुह जिसका शाब्दिक अर्थ होता है विजयों का खजाना, विजयों का खजाना। तो ये जो ग्रंथ है अलाउद्दीन खिलजी के समय का है और किसके विजयों का खजाना है? तो अलाउद्दीन खिलजी के विजयों का खजाना है। तो अलाउद्दीन खिलजी उसका ये जो है सरकारी इतिहासकार था अमीर खुसरो, ध्यान रखेंगे अमीर खुसरो जो है अलाउद्दीन के समय में अलाउद्दीन खिलजी का सरकारी इतिहासकार था। तो इस प्रकार से ये जो खजाइन उल फुतुह है अलाउद्दीन खिलजी के समय का सरकारी इतिहास था, मतलब कि अलाउद्दीन खिलजी के आदेश पर लिखा गया था। अब चूंकि ये जो है सरकारी इतिहास था तो इसमें कई सारी अतिशयोक्तिपूर्ण बातें लिखी गई होंगी। अलाउद्दीन खिलजी को अच्छा बताया गया होगा, उसको उदार शासक बताया गया होगा, उसके द्वारा जो बुरे काम किए गए थे उसको छुपाने का प्रयास किया गया होगा। तो ये चीज़ें भी है इसमें, तो देख लेते हैं इसमें।
तो अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन इसमें बहुत देखने को मिलता है। केवल अलाउद्दीन के सैन्य अभियानों एवं अच्छी बातों का उल्लेख है इसमें, जो उसके द्वारा गलत काम किए गए उसका वर्णन यहाँ नहीं मिलता है। अगला पॉइंट देखिए कि इसमें जो है ना सुल्तान सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी, जो कि अलाउद्दीन खिलजी का चाचा था, जिसकी हत्या अलाउद्दीन खिलजी ने कर दी थी। तो इस ग्रंथ में खजाइनुल फुतूह में सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी की हत्या, उसके बाद सल्तनत हस्तगत करने की घटना, मतलब कि किस प्रकार से अलाउद्दीन खिलजी ने अपने चाचा की हत्या की और किस प्रकार से गद्दी प्राप्त की, उसके बाद चित्तौड़ पर आक्रमण, चित्तौड़ पर आक्रमण, ये सब चीज़ों का उल्लेख यहाँ नहीं मिलता है। किन किन चीज़ों का? सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी की हत्या, किस प्रकार से गद्दी प्राप्त की और चित्तौड़ पर आक्रमण, तो इन चीज़ों का उल्लेख यहाँ पर नहीं मिलता है। मतलब कि जो अमीर खुसरो है उसने इन चीज़ों का जिक्र नहीं किया है, या कहें इन बातों को छुपाने का उसने प्रयास किया है। तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं अलाउद्दीन खिलजी के जीवन में, मतलब क्या कहें उसके बारे में बिल्कुल उसको बुरा बनाती है कि वो जो बुरा शासक था इस टाइप से। तो आगे देखते हैं हम नूह सिपेहर। नूह सिपेहर ये भी जो है अलाउद्दीन खिलजी की रचना है। तो ये कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी उसके समकालीन है। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी जो कि अलाउद्दीन खिलजी के बाद शासक बनता है। इसका शाब्दिक अर्थ है नव आकाश, नव आकाश शाब्दिक अर्थ। और ये जो ग्रंथ है नौ भागों में बटा हुआ है। नूह सिपेहर जो है नौ भागों में बटा हुआ है। प्रथम दो भाग में सुल्तान कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी का वर्णन है, शेष सात भाग में भारत का वर्णन है। ये जो ग्रंथ है ना नूह सिपेहर, इसमें जो अमीर खुसरो है उसने भारत देश की बड़ी प्रशंसा की है। उसने जो है भारत भूमि की बहुत तारीफ की है। और जो अमीर खुसरो है इसमें भारत भूमि के विषय में बहुत कुछ वो लिखता है कि उसको हिंदुस्तान कैसा लगता है। तो यहाँ मैंने दिया है। तो अमीर खुसरो उसने जो है हिंदुस्तान की हिंदुस्तान सॉरी अमीर खुसरो ने हिंदुस्तान को अपनी आँखों का सूरमा बताया है। उसे भारतीय होने पर गर्व है। वह स्वयं को हिंद का तोता कहता है तथा गर्व से कहता है कि वह हिंदवी बोल व लिख सकता है। खुसरो ने इस पुस्तक में अपने वतन के प्रति प्रेम को अभिव्यक्त किया है। मतलब कि जो नूह सिपेहर है नौ भागों में बटा हुआ है, नौ भागों में तो पहला दो भाग तो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी उसके बारे में है, बाकी जो सात भाग है उसमें पूरे भारत वर्ष का वर्णन है, भारत भूमि का वर्णन है। और उसमें जो है अमीर खुसरो द्वारा भारत भूमि के प्रति जो उसके अंदर प्रेम है अपने वतन को लेकर के, तो उस चीज़ को उसने यहाँ दिया हुआ है। तो इसी ग्रंथ में अमीर खुसरो ने स्वयं को हिंद का तोता कहा है। अमीर खुसरो को हिंद का तोता कहा जाता है। तो उसने जो है नूह सिपेहर में स्वयं को ये कहा है। और उसने ये भी बोला है कि मैं हिंदवी, जो आज की जो हिंदी है उसको हिंदवी बोला जाता था, तो जो हिंदवी है वो मैं बोल सकता हूँ, लिख सकता हूँ, इस पर मुझे बड़ा गर्व है। तो ये चीज़ें भी उसने एक्सेप्ट की है और भारत भूमि के प्रति अगाध प्रेम प्रकट किया है। तो ध्यान रखेंगे इन सब चीज़ों को भी।
इसके बाद इसकी अगली रचना है तुगलकनामा। तुगलकनामा जो कि गयासुद्दीन तुगलक के टाइम पर लिखी गई थी, गयासुद्दीन तुगलक के कहने पर। तो इस ग्रंथ में कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी के कमजोर शासन, नासिरुद्दीन खुसरो शाह के सत्ता में आने की घटना और उसकी लोकप्रियता, उसके बाद गाजी मलिक का विरोध एवं सत्ता परिवर्तन का वर्णन है। मतलब देखिए, गयासुद्दीन तुगलक उसने जो है गुलाम सॉरी खिलजी वंश का दमन किया और तुगलक वंश की स्थापना की। तो जो क्या कहते हैं मुबारक कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, इसके कमजोर शासन का इसमें वर्णन है और किस प्रकार से नासिरुद्दीन खुसरो शाह जो कि खिलजी वंश का अंतिम शासक था उसने सत्ता प्राप्त की और फिर लोकप्रिय होता चला गया। और इसी बीच जो है गाजी मलिक, जो गयासुद्दीन तुगलक का नाम था गाजी मलिक, तो ये जो है सुल्तान नासिरुद्दीन खुसरो शाह के विरुद्ध विद्रोह कर देता है और सत्ता परिवर्तित कर देता है, मतलब कि उसको जो है सत्ता से अपदस्थ कर देता है और खुद दिल्ली का सुल्तान बन जाता है। तो ये सारी घटनाएं जो है अमीर खुसरो ने इस ग्रंथ में लिखी है। ये जो चीज़ है ना, ये जो ग्रंथ है गयासुद्दीन तुगलक के कहने पर अमीर खुसरो द्वारा लिखी गई थी। तो ये जो सब्जेक्ट है, मतलब इसमें क्या क्या लिखा गया है, तो उसको भी आप लोगों को याद रखना है। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये जो तुगलकनामा अमीर खुसरो की रचना थी, तो अमीर खुसरो की सारी रचनाओं को ध्यान रखेंगे। तो एक बार मैं फिर से आप लोगों को इसकी रचनाओं के नाम बता देता हूँ अमीर खुसरो की रचनाओं के। तो पहला है किरान उश शादेन, दूसरा है मिफ्ताह उल फुतुह, इसके बाद तीसरा नूह शिपेहर, चौथा है तुगलकनामा। तो ये जो है इतिहास संबंधी पुस्तकें हैं। इसके बाद बात करते हैं हम ख्वाजा अबू बक्र ईशामी। ख्वाजा अबू बक्र ईशामी जिसने फुतुह उस सलातीन नामक ग्रंथ की रचना की थी। और ये जो इतिहासकार है ख्वाजा अबू बक्र ईशामी, ये बहमनी साम्राज्य के अलाउद्दीन बहमन शाह का समकालीन था, उसके दरबार में रहता था। और ये जो रचना है, ये जो ग्रंथ है, बहमनी साम्राज्य के संस्थापक अलाउद्दीन बहमन शाह को समर्पित है। देखिए इस समय तक, मतलब जो मोहम्मद बिन तुगलक था उसके समय में ही दक्षिण में बहमनी साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हो जाती है। तो जो अलाउद्दीन बहमन शाह था इसी ने बहमनी साम्राज्य की नींव रखी थी। तो जो ख्वाजा अबू बक्र ईशामी है उसने अलाउद्दीन बहमन शाह को समर्पित इस ग्रंथ की रचना की थी। तो इस ग्रंथ में क्या मिलता है, क्या जानकारी मिलती है, उसको ध्यान रखेंगे। तो इसमें जो है महमूद गजनवी से मुहम्मद बिन तुगलक तक का इतिहास मिलता है। महमूद गजनवी जिसने भारत में कई बार आक्रमण किया, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, तो ये पूरा इतिहास जो है इसमें दिया हुआ है। उसके बाद अगला पॉइंट आप लोगों को याद रखना है कि दिल्ली सल्तनत का एकमात्र इतिहासकार जिसने इतिहास में घटित घटनाओं को स्वतः मानने से इनकार करते हुए घटित घटना घटनाओं के कारणों पर बल देता है। देखिए कोई भी घटना के पीछे बहुत सारे कारण होते हैं, कोई भी घटना जो है एकाएक घटित नहीं होती है। तो एक अच्छा इतिहासकार वही है जो उन घटनाओं का विश्लेषण करे। उदाहरण के लिए हम एक उदाहरण ले सकते हैं कि जो तैमूर लंग जिसने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था, तो उसके पीछे आक्रमण मतलब उसके आक्रमण का कारण क्या था। एक तो हमारे जो भारत की जो स्थिति थी उस समय कमज़ोर हो चुकी थी, क्योंकि जो तुगलक वंशीय शासक थे वो उतने योग्य नहीं थे, मतलब कि गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के समान योग्य नहीं थे। जो नासिरुद्दीन महमूद शाह था उस समय उतना योग्य था नहीं, तो इस कारण से तैमूर लंग को यहाँ पर सफलता मिलती है। और भी बहुत सारे कारण थे, कोई उसको रोकने वाला नहीं था। तो इसने जो है घटनाओं के कारणों पर बल देना देने का प्रयास किया था। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। तो मतलब कोई घटना क्यों हुई, उसके पीछे कारण क्या था, किस लिए घटित हुआ, परिणाम क्या हुआ, तो ये सब कुछ ये विश्लेषण करके लिखता था। तो ये एकमात्र इतिहासकार है, ध्यान रखेंगे। बाकी सब इतिहासकार ईश्वर की इच्छा है इस टाइप से कहा करते थे, लिखा करते थे। आगे बढ़ते हैं इब्न बतूता। देखिए इब्न बतूता वैसे भारत का निवासी तो नहीं था, लेकिन ये जो है भारत आता है। देखिए इब्न बतूता ये कौन था? मोरक्को से आया था। मोरक्को जो कि एक अफ्रीकी देश है, वहाँ से आया था भारत की यात्रा पर। और इसने जो है भारत में जो भी देखा, यहाँ उसको जो अनुभव हुआ, उसको अपनी यात्रा वृतांत में लिखा। तो इसके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई थी किताब उल रेहला, किताब उल रेहला जो कि इब्न बतूता की आ, आ, क्या कहेंगे यात्रा वृतांत है। तो इसमें इसने जो है भारत के संदर्भ में भी लिखा है। तो ये जो है तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में भारत आता है और तेरह सौ बयालीस ईस्वी तक भारत में रहता है और इस बीच का इतिहास इसने लिखा है अपनी इस पुस्तक में। तो ये जो है जो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर आया हुआ था भारत, और मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा इसको दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया था और बाद में सुल्तान द्वारा इसे दूत बनाकर चीन भेजा गया था। तो ये दो चीज़ें भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है। एक तो एक दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया, बाद में इसको चीन दूत के रूप में भेजा गया। तो इसने भी जो है भारत के संदर्भ में लिखा है अपने यात्रा वृत्तांत में। उसके बाद है जियाउद्दीन बरनी। जियाउद्दीन बरनी ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसकी रचना है तारीख ए फिरोज शाही। अब फिरोज शाही शब्द आ रहा है तो इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि ये फिरोज शाह तुगलक का समकालीन था और उससे संबंधित ये ग्रंथ है तारीख ए फिरोज शाही। किसने लिखा है? जियाउद्दीन बरनी। तो देखते हैं इसके बारे में। तो इस ग्रंथ में तारीख फिरोज शाही में बलबन के राज्यारोहण से लेकर के फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल के छठवें वर्ष तक का, अर्थात बारह सौ छियासठ से तेरह सौ सत्तावन ईस्वी तक का इतिहास इसमें मिलता है। तो ध्यान रखेंगे कब से कब तक का, ये भी पूछा जाता है कभी-कभी, बलबन से लेकर के फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल के छठवें वर्ष तक का इतिहास। सन याद रखेंगे बारह सौ छियासठ में बलबन जो है सुल्तान बना था और जो फिरोज शाह तुगलक है वो तेरह सौ सत्तावन में उसका छठवां साल था।
माफ़ी चाहूँगा, छींक आ गया था, इस कारण से वीडियो को थोड़ा पॉज करना पड़ा था। आगे देखते हैं जियाउद्दीन बरनी के बारे में। तो जो जियाउद्दीन बरनी है ये समकालीन इतिहासकारों में सबसे अधिक उच्च कोटि का है। मतलब इसको जो है उस समय के दिल्ली सल्तनत कालीन सभी इतिहासकारों में सर्वाधिक उच्च कोटि का माना जाता है, क्योंकि इसके द्वारा जो इतिहास प्रस्तुत किया गया है उसमें सटीकता देखने को मिलती है। फिर भी इसमें कुछ खामियां हैं, जैसे कि इसके द्वारा जो ग्रंथ लिखा गया है उसमें तिथियों का प्रयोग नहीं किया गया है। मतलब ये इसकी जो बहुत बड़ी गलती है। हालांकि इसने लिखा तो अच्छे तरीके से है, है माफ़ी चाहूँगा, इसने लिखा तो बड़े अच्छे तरीके से है, लेकिन कौन सी घटना कब घटित होती है इस विषय में सटीक जानकारी नहीं दे पाता है। जियाउद्दीन बरनी की कुछ अन्य रचनाएं हैं, उनके बारे में भी जान लेते हैं। तो दो अन्य रचनाएं हैं, पहला तो तारीख ए बरम कियान, दूसरा है फतवा ए जहांदारी। तो पहले देख लेते हैं तारीख ए बरम कियान। ये जो है तारीख ए बरम कियान अरबी भाषा में लिखित है, मतलब ये अरबी भाषा में लिखा गया था अरब के इतिहासकारों द्वारा, और इसमें जो है अब्बासियों के प्रसिद्ध मंत्रियों का इतिहास मिलता है, जिसको बरनी ने अरबी भाषा से फारसी में अनुवाद किया था। ध्यान रखेंगे, उस समय जो है दिल्ली सल्तनत की जो राजकीय भाषा फारसी हुआ करती थी, तो इसने जो है अरबी में लिखे इस ग्रंथ को फारसी भाषा में अनुवाद किया। उसके बाद है फतवा जहांदारी। फतवा जहांदारी दिल्ली सल्तनत काल में इस्लामिक सिद्धांतों पर आधारित राज्य सिद्धांतों पर लिखी गई एकमात्र पुस्तक है। मतलब कि जो एक राज्य के क्या सिद्धांत होते हैं, एक राज्य में किस प्रकार से शासन करना है उसके क्या सिद्धांत होते हैं, तो उसके इस्लामिक सिद्धांत क्या है, तो उस चीज़ को इसने लिखा था। तो एक बार फिर से इसको पढ़िएगा, सुनिएगा। दिल्ली सल्तनत काल में इस्लामिक सिद्धांतों पर आधारित राज्य सिद्धांतों पर लिखी गई एकमात्र पुस्तक है। तो ये अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगला इतिहासकार है शम्स सिराज अफीफ। शम्स सिराज अफीफ ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके द्वारा भी तारीख ए फिरोज शाही नामक ग्रंथ की रचना की गई थी। देखिए यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो जियाउद्दीन बरनी है उसके द्वारा भी तारीख ए फिरोज शाही लिखा गया था और शम्स सिराज अफीफ के द्वारा भी, लेकिन अधिकतर जो है जियाउद्दीन बरनी वाले पुस्तक को पूछा जाता है, लेकिन ये भी इम्पोर्टेंट है, फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन किया है शम्स सिराज अफीफ ने। देखिए फिरोज शाह तुगलक ने अपने समय में बहुत सारे सुधारवादी कार्य किए थे, तो इन सब का जो जिक्र है शम्स सिराज अफीफ के इस ग्रंथ में देखने को मिलता है। इसने जो है थोड़ा बड़ा चढ़ा करके लिखा हुआ है। ये यहाँ तक बोलता है कि उस समय जो है साधारण घरों में भी अच्छे किस्म के कपड़े यूज होते हैं, महिलाएं जो है सोने चांदी से लदी हुई होती हैं, इस टाइप का इसने जिक्र किया हुआ है। तो बहुत सारे अतिशयोक्तिपूर्ण जानकारियां भी इसमें दी हुई है इसके द्वारा। उसके बाद अगला है याहिया बिन अहमद सरहिंदी, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछा गया है।
इसकी जो रचना है तारीख ए मुबारक शाही, तारीख ए मुबारक शाही बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछा गया है। ये जो है सैयद वंश के शासक मुबारक शाह का समकालीन था और ये जो ग्रंथ है उसी मुबारक शाह को समर्पित है। तो याहिया बिन अहमद सरहिंदी, तारीख ए मुबारक शाही, ध्यान रखेंगे सैयद वंश के शासक मुबारक शाह के समय इसको लिखा गया था, तो ये भी कई बार पूछा गया है। तो बस इतने ही इतिहासकार हैं, तो इस सब को याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो आज का जो लेक्चर है यही खत्म होता है। आप लोग बताइएगा कमेंट करके आप लोगों को कैसा लगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। इसी तरह के वीडियोस और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।